हर हर महादेव मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि K नाम वाले जातक एवं N नाम वाले जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन कैसा रहेगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, क्योंकि यह वीडियो K नाम वाले जातक एवं N नाम वाले जातक के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले Yt Mishra को आप सब्सक्राइब कर दे, साथ में वीडियो को लाइक कर दे एवं वीडियो के नीचे अपना नाम कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, K नाम वाले जातक एवं N नाम वाले जातक यदि किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन बहुत ज़्यादा कठिन, बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि इन दोनों का स्वभाव एक दूसरे से अलग, एक दूसरे से भिन्न होता है। इस नाम के दोनों लोग अपने अपने जीवन में अपने अपने विचारों को बहुत ज़्यादा सम्मान, बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं एवं इन दोनों के इस स्वभाव के कारण इन दोनों के बीच में आपसी सहमति ज़्यादा नहीं बनती है। मित्रों, यदि N नाम वालों की बात करें तो N नाम वाले लोग हर चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा तेज एवं प्रखर होते हैं, लेकिन यदि K नाम वालों की बात करें तो K नाम वाले लोग बहुत ज़्यादा हास्य प्रिय एवं मनोरंजक होते हैं। हमेशा अपने जीवन में हंसी मजाक, मौज मस्ती, मनोरंजन करना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मित्रों, यदि N नाम वालों की बात करें तो N नाम वाले कुछ लोग बहुत ज़्यादा जिद्दी, बहुत ज़्यादा हठीले होते हैं एवं N नाम वालों के इस स्वभाव के कारण आप दोनों के बीच में आपसी मनमुटाव बहुत ज़्यादा होगा। एवं इसके अलावा N नाम वाले लोग बहुत ज़्यादा आत्मनियंत्रित होते हैं एवं हमेशा अपने जीवन में अपने ताकत की तलाश में होते हैं। लेकिन मित्रों, आपको बता दें कि N नाम वाले लोग अपने आपसी जीवन में अपने जीवन साथी के प्रति बहुत ज़्यादा ईमानदार, बहुत ज़्यादा वफादार होते हैं।
लेकिन मित्रों, यदि के नाम वालों की बात करें तो K Name Wale Log बहुत ज़्यादा बुद्धिमान, बहुत ज़्यादा चालाक होते हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि K नाम वाले कुछ लोग बहुत ज़्यादा क्रोधी, बहुत ज़्यादा गुस्सैल होते हैं। छोटी मोटी बातों पर बहुत ज़्यादा क्रोध, बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं एवं के नाम वालों के इस स्वभाव के कारण आप दोनों के बीच में आपसी मनमुटाव अवश्य होता है। मित्रों, के नाम वाले जातक एवं N Name Wale जातक, इन दोनों के बारे में सारी बातें जानने के बाद यदि आपके दाम्पत्य जीवन या आपके प्रेम जीवन की बात करें तो आप दोनों के बीच में बनने वाला बंधन सामान्य रूप से सही रहेगा। तो मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले Yt Mishra को आप सब्सक्राइब कर दे, साथ में वीडियो को लाइक कर दे एवं वीडियो के नीचे जय सूर्य देवता कमेंट कर दे एवं वीडियो को हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।